जी बिल्कुल, आप समझ रहे हैं। देखिए यहाँ पे तीन प्लांट दिख रहे हैं ना, कौन से प्लांट पे आज मैं वीडियो बनाने वाली हूँ? सही समझा, यहाँ तो निस्ट्रेशियम है, फरकेरिया है, जेड प्लांट। बिल्कुल ही आज मैं जेड प्लांट पे ही आपसे बातें करने वाली हूँ। मैं सरिता दिल्ली से नमस्कार और उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, अच्छे ही रहिए। ये देखिए मैं कुछ आपको यहाँ पे टॉपेरी और कुछ जेड प्लांट के बॉन्साई दिखा रही हूँ। ये मेरा बहुत पुराना एक जेड प्लांट का बॉन्साई है। अरे बातें करती हूँ, पूरा डिस्कशन करूंगी कैसे मिट्टी चाहिए, बट उससे पहले आपसे गुजारिश कर लेती हूँ कि आप सब पहली बार मेरे चैनल पे है ना, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ना, और उसके बाद अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक भी कर दीजिएगा। और अब देखिए ये कैसे कैसे मैंने बॉन्साई या टॉपेरी बना के रखा है। ये देखिए एक टार बनाया हुआ है जो अब अच्छे से तैयार होने वाला है, और ये मैं यूं इस तरफ से लेके आती हूँ। और ये मेरा देखिए प्लांट, ये जेड का जो मैंने पिछले किसी वीडियो में दिखाया था, बहुत सारे हैं। ये मैं आपको दिखाती हूँ, पीछे दो बॉन्साई मैंने बनाया हुआ है। और ये रॉक पे देखिए कितना खूबसूरत, इसके रूट्स को देखिए, इतना प्यारा लगता है ना सामने से ये प्लांट देखने में, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है। ये अलग एक टॉपियरी है और इस तरह से बहुत सारे। ये देखिए एक और मैंने रॉक पे लगा के रखा है, अलग अलग इसके पैड तैयार कर रही हूँ और ये बहुत जल्दी बहुत अच्छा मेरा एक बॉन्साई तैयार हो जाएगा। ये मेरा टॉपियरी है, मेरा सबसे सबसे फेवरेट वाला, सबसे प्यारा वाला, ये पिकॉक मैंने बनाया था। इसके अलावा एक ये ट्रे बनाया हुआ है, ये भी मैंने तकरीबन डेढ़ साल हो गए मुझे ये ट्रे बनाए हुए। इसके अलावे पिछले साल मैंने गर्मियों में आपको दिखाया था ये सारे हैंगिंग में, और ये वाली जो हैंगिंग मैंने बनाई थी ना, इसमें मैंने कोकोपीट और कंपोस्ट फंजीसाइड डाल के लगाया हुआ है, बहुत लाइट, तो इसका मतलब कि ये कोकोपीट में भी लग सकता है। ये मेरा एक बहुत बहुत पुराना जेड प्लांट का है जो कि इस सेरामिक के पॉट में लगा हुआ है। और ये देखिए इसे मैं लेके आई हूँ अभी कि इसे की भी एक टॉपियरी बनाऊंगी। अब हम आ जाते हैं कि हमें जेड प्लांट लगाना कैसे है। सबसे पहले इसके लिए सैंड तैयार करनी है और जब हम पॉट में लगाएंगे तो अच्छे ड्रेनेज होल वाला पॉट लीजिए, उसमें सैंड मिलाइए, अपने गार्डन की सॉइल मिलाइए, कंपोस्ट मिलाइए, जो भी आप यूज करते हैं वो कंपोस्ट इसमें डालिए, फंजीसाइड डालिए और एक अच्छी सी पोरस मिट्टी तैयार कर लीजिए जिसमें कि पानी बिल्कुल रुके नहीं, समझ गए। और उसे चेक कर लीजिए। उसके बाद पॉट में मिट्टी को जैसे डालते हैं वैसे डाल लीजिए, भर लीजिए और चेक कर लीजिए। और जब आप कटिंग लगाने लगे उसके पहले उसकी मिट्टी को हल्की सी आप गीली कर लीजिए। मैंने भी गीली कर ली है। हालांकि इस पॉट में मेरा पहले से लगा हुआ, पिछले महीने मैंने ये आपको दिख रहा होगा, ये कुछ प्लांट ऐसी कटिंग कहीं से बची हुई थी तो मैंने इसमें डाल दी थी। अब हमें लेना है कटिंग। मिट्टी तैयार हो गई, समझ में आ गई ना।
इस तरह से पत्तियाँ जो है ना इस कटिंग के नीचे की निकाल लेनी है, उसे भी उसी पॉट में आप डाल दीजिए, वो भी एक प्लांट बन सकता है आपका। तो मिट्टी में हमने फिर से एक बार हम बात कर लेते हैं कि उसमें सैंड डाला हमने गार्डन की सॉइल डाली कंपोस्ट डाला और फंजीसाइड डाला। अब ये कटिंग लिया और कटिंग के नीचे वाले एक इंच हमने जहाँ पे नोड एरिया होता है ना, उतने तीन चार पत्तियाँ निकाल के कम से कम एक से डेढ़ इंच नीचे से खाली कर लीजिए। जैसे मैंने ये खाली कर लिया ना ये नीचे की डालियों को। अब जब ये खाली कर लिया तो जो पत्तियाँ निकली है, मैं फिर से कहती हूँ उसी में डाल दीजिए, वो भी एक पौधा तैयार हो जाएगा। मेरे साथ ऐसा हुआ है, गारंटी। और अब इसमें छोटे छोटे होल कर लीजिए। अगर होल नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि मिट्टी आपकी गीली है। अब इस तरह से इसे एक एक करके जितनी कटिंग है उसे इंसर्ट करते चले जाइए। इंसर्ट करते चले जाएँगे तो नीचे या तो पिंच कर दीजिए या फिर वो मिट्टी गीली है तो खुद ब खुद जो है जैसे ही हम इसकी कटिंग को इंसर्ट करते हैं तो वो मिट्टी अपने आप इन सारी कटिंग को के नीचे वाले भाग को ग्रिप में ले लेती है और वो एक रूट को डेवलप करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है इस कटिंग्स को। तो दो चीज़ें हो गई, कटिंग कितने साइज की लेनी है, मिट्टी कैसी तैयार करनी है। अब जब हमने कटिंग लगा दी है तो इसे रखना कहाँ है? इसे आप प्रॉपर धूप में रखिए। सर्दियों में तो इसको दिन भर की धूप में आप रख सकते हैं, गर्मियों में भी इसे एनी how आपको पाँच से छह घंटे की धूप चाहिए। हाँ, 45 डिग्री से एबव जब होता है तब हम इसे शेड में रखते हैं। ये देखिए एक सकुलेंट फैमिली का प्लांट है, इसके लीफ को देख रहे हैं, बीच में इसके पानी स्टोर रहता है। और अब आती है बात, ये सिर्फ इसलिए बताई मैंने कि पानी स्टोर रहता है तो पानी हमें इसमें कितना डालना है। हमारे जैसे जब नए नए गार्डनर्स जब शुरू करते हैं ना तो कोई भी प्लांट लगाते हैं उसमें खूब सारा पानी डाल देंगे, सुबह भी डालेंगे, शाम को डालेंगे। जेड प्लांट के साथ ऐसा बिल्कुल ही नहीं चलेगा। जी बिल्कुल, मैंने मास्टरी हासिल कर ली है इसमें। इसमें अगर आपने बहुत ज्यादा पानी डाल दिया तो ओवर वाटरिंग से इसकी सारी पत्तियाँ झड़ जाएँगी, रूट्स तो डेवलप होंगे ही नहीं और जो कटिंग है वो सड़ जाएगी, क्योंकि ये एक सकुलेंट फैमिली का प्लांट माना जाता है। ठीक है, तो इसमें पानी तब डालिए जब इसकी मिट्टी बिल्कुल ड्राई हो जाए। तो तीन खास चीजें हो गई कि हमें इसे अब पानी धूप में रखना है, मिट्टी कैसी तैयार करनी है, पानी कैसा इसमें देना है। ये सारी चीजें खास खास ये तीन चार चीजें होती है। देखिए जैसे भी मैं कटिंग लगाती हूँ, पिछले दिनों जब मैं कटिंग लगा रही थी तो कुछ ऐसे लंबी लंबी कटिंग बच गए थे, मैंने इसे एक चोटी के रूप में इस गमले में लगा दिया था। कितना खूबसूरत वो तैयार हो गया है। अब इस गमले में जो मैंने कटिंग पिछले महीने लगाई थी उसे उठा करके देखते हैं। ये देखिए कितने खूबसूरती से इसके रूट्स निकल आए हैं ना।
कितना आसान है लगाना। तो ये साबित हो गया ना कि वाकई में इस प्लांट को लगाना बहुत आसान है। बस दो तीन चीज़ों का हम ख्याल रखेंगे। इसके लिए मिट्टी पोरस तैयार करें, इसे प्रॉपर धूप देते हैं, ओवर वाटरिंग नहीं करें और खाद तो बहुत ज़्यादा देने की ज़रूरत है ही नहीं। एक बार लगाते समय जो आपने कंपोस्ट डाल दिया तो एक साल आराम से चलेगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आ, मेरे अनुभव से आप सबने भी कुछ सीखा होगा और आप अब जेड प्लांट को बहुत आसानी से लगा पाएँगे और इसी तरह से खूबसूरती से अपने गार्डन को सजा पाएँगे। अपना ख्याल रखिए, हैप्पी गार्डनिंग। मैं चलती हूँ, नमस्कार।